नमस्कार दर्सको आप देख रहे हैं सफन टेवी में शुनी कमार दर्सको अभी एक वीडियो सामने आया संक्राचारे का जहां हर्याना अभी मैं हर्याना के इसार जिले के अंदर हूँ और संक्राचारे का वीडियो छोड वीडियो सामने आया जहाँ पर संक्राचारे जी बोल रहे हैं कि हरी आसी हर्याने नूँ और हर्याना के लिए उनोंने बताया कि हर्याना के अंदर प्रमात्म आएंगे तो दर्सको और इसके साथ कुछ और भी भविशेवाणियों पर अपनी नजर गुमाई जहां बाबा रामदेव जी ने का कि हरी आसी हर्याने नू रंगरी रित चुका सी और संत ग्रीबदाज जी छुडानी की हर्याना के उन्होंने भी का कि उत्तरपूर पक्षिम फिर्दा दाने दाने नू सरव कला सत्गरूर साहवी की हरी आये हर्याने नू तो दर्सको पहले आप ये संक्राचारे का वीडियो देखिए और उसके बाद आगे की बात करेंगे आगेर शाजिस कर रहे हैं। चाहरे हमने इंटरनेट में जब हरियान के बाद बाडय में पढ़ना सुरू किया तो उसमें हमने लाइने पढ़ हुआ है। हरियान का नाम हरे रंग के कारण पढ़ गया है। अब हमने पढ़ा है हरे स्षड़ कहा है। फिर एक जगा पे दूसरी जगा पे लिखाता कि यहां खेती प्रदान है फसल हरी हरी होती है इसलिए हरी हरा रंग के कारण हरियाना होगे तो फसल क्या दूसरी जगा नहीं होती है पांडी चेरी में तो हर्कमे बरता होती है तो कभी पतज़ड भी नहीं आता है तो वहाँ का नाम हरियाना क्यों नहीं होगे तो हमारे प्रदेश के हरी शब्द को हरे रंग में बदलने की साजिस भी हो रही है तो हमने सोचा कि साजिस को आकार लेने के पहले ही दोस्त कर देना भी ज़रूरी है अब आपने संक्राचारे का ये वीडियो देखा जहां संक्राचारे जी ने हरी आसी हर्याने यानि जो हर्याना है वहाँ पर हर्याने की धर्ती गंदर जो भगवान आएंगे उसके विश्य में बताया तो दर्सको अब आपनी राय बताईए कि जो संक्राचारे है और उसके अलावा संक्राचारे जी तो भगवान विश्णु के बारे में कह रहे हैं और जैसे बबार राम देव जी महाराज जी और संत गृपदा जी महाराज ने किसके बारे में बताईए कि उत्तर पूर पक्ष तो दर्सको वो हरियाना के अंदर जो हरी कौन है उसके बारे में अपनी राय जरूर बताईए धन्यवाद